Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको थ्री फोर ईयर बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी अम्ब्रेला कट शॉर्ट बना रहे हैं। ये पहनकर बेबी के बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती है। आप किसी भी टॉप के साथ इसको पहना सकते हैं। इसमें हमने सिक्सटी सेंटीमीटर फैब्रिक लिया है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये यहाँ पर हमने दो पीस ले लिए हैं, जिसकी लेंथ ट्वेंटी इंच है और चौड़ाई भी इसकी ट्वेंटी इंच है। ये दोनों तरफ से हमारे बिल्कुल चकोर फैब्रिक हैं। अब हम इसको ऐसे उठाते हैं और यहाँ पर डबल कर लेते हैं वी शेप में। ऊपर की साइड से हमें इस पर नाइन इंच का निशान लगा देना है और इन निशानों को हमें सब जगह बिल्कुल बराबर लगाना है। इस तरीके से हम निशान लगाते हैं तो हमारा कहीं से भी कोई भी हिस्सा कम या ज़्यादा नहीं होता है, बिल्कुल बराबर हिस्से हमारे हो जाते हैं। अब हम इसकी टोटल लेंथ माप लेते हैं। ये ट्वेंटी इंच का है तो ट्वेंटी इंच पर ही हमें सब जगह निशान लगा देना है। इससे इसकी शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। अब इन निशानों को हम मिला लेते हैं। अब हमें आसन का इस पर निशान लगा देना है। जहाँ से ऊपर से हमने निशान लगाया हुआ है वहाँ से एट इंच पर इस आसन का निशान हमने लगाना है और चौड़ाई में हम इसका टू इंच का कर लेते हैं। अब हमें इसको ऐसे करते हुए तिरछा निशान लगा देना है। अब इसी शेप में हमें इसका आसन की गोलाई कर देनी है। यहाँ से ऊपर से हमारा हिस्सा ज़्यादा हो जाता है तो इसको हम आधा इंच का निशान लगा लेते हैं और इसकी बीच से आधा इंच की गोलाई हम कम कर देते हैं, जिससे इसकी शेप बहुत ज़्यादा अच्छी आती है, फिटिंग बहुत ज़्यादा अच्छी आती है। अब हम इसको नीचे की साइड से cutting कर लेते हैं। अब यहाँ से हमें इसकी मोहरी पर से वन इंच का निशान लगा देना है चौड़ाई में और लंबाई में हमें इसको ऊपर तक मिला देना है ऐसे करते हुए, जिससे इसकी मोहरी की शेप सही रहती है और थोड़ी सी मोहरी कम हो जाती है। अब हम आसन को भी cutting कर लेते हैं। ऊपर की गोलाई भी हमें ऐसे ही cutting कर देनी है। ये हमने थ्री इंच की बेल्ट ली है और चौड़ाई में हमने इसको अपनी स्कर्ट के बराबर लेना है। दोनों आसन यहाँ पर हमने इसको डबल करके रख लिए हैं और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। फ्रेंड्स, आसन पर हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए, जिससे ये जल्दी से खुलते नहीं हैं। दूसरी साइड के आसन पर भी हमें सेम इसी तरीके से सिलाई लगा ली है।
अब हमें इसके दूसरे आसन पर भी ऐसे ही सिलाई लगा लेनी है। इस पर भी हमें डबल सिलाई लगानी है ताकि ये जल्दी से उधड़े नहीं, खुले नहीं। फ्रेंड्स, इसके बारे में कुछ पूछना हो तो आप हमें कमेंट्स करके पूछ सकते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसका नीचे का छोटा वाला आसन मिला लेते हैं और इस पर भी सिलाई लगा लेते हैं। यहाँ पर भी हमें हमेशा डबल सिलाई लगानी चाहिए। फ्रेंड्स, आजकल इस स्कर्ट का बहुत ज़्यादा ट्रेंड चल रहा है। आप भी एक बार इसको अपनी बेबी के लिए ट्राई करें और इसको आप आसानी से घर पर बना सकती हैं बहुत छोटे से फैब्रिक में। अब हम अपना घेरा ले लेते हैं, नीचे की मोहरी, और इस पर सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, ये घेरा हमें दो सिलाई से मोड़ना है। एक सिलाई से हम फोल्ड करके ये घेरे को मोड़ रहे हैं और एक सिलाई इसके बाद हमें इसके किनारे पर लगानी है। इस नीचे की मोहरी को हमें ज़्यादा चौड़ाई में नहीं मोड़ना है। अगर आप ज़्यादा चौड़ाई में मोड़ेंगे तो आपकी घेरे में जो आप मोहरी फोल्ड कर रहे हैं उसमें झोल आ सकता है, इसलिए हमें इसको बारीक सा करके मोड़ना है। अब हम इसके किनारे पर सिलाई लगा देते हैं। दोनों मोहरी सेम हमें अपनी इसी तरीके से तैयार कर लेनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, किनारे पर हमारी सिलाई लगकर घेरे की इसकी शेप कितनी प्यारी सी आ गई है। अब हम दूसरी मोहरी को भी अपने ऐसे ही फोल्ड कर लेते हैं। दोनों मोहरी यहाँ पर हमने फोल्ड कर ली है। अब हमने ये जो बेल्ट ली थी इसको हम स्कर्ट की उल्टी साइड पर रखते हैं और इस पर सिलाई लगा लेते हैं। नीचे का फैब्रिक हमें बिल्कुल भी नहीं खींचना है क्योंकि वो हमारा गोलाई का है। अगर आप उसको खींचेंगी तो आपकी नेफे की शेप ज़्यादा हो जाएगी, चौड़ाई में आपकी बेल्ट ज़्यादा हो जाएगी। ये देखिए, ये हमने पूरी बेल्ट अपनी लगा ली है। अब हम इसको यहाँ को दोनों साइड की बेल्टों को जोड़ देते हैं और एक्स्ट्रा फैब्रिक इसमें से कट कर देते हैं। अब हमें इसको ऊपर की साइड को फोल्ड कर देना है। ये देखिए, दोनों साइड से कितनी प्यारी सी हमारी ये बेल्ट लग गई है और जो नीचे की सिलाई हमारी बेल्ट लगाने के लिए हमने लगाई थी वो सब सिलाई हमें इसी के नीचे दाब देनी है। इससे आपकी शॉर्ट में बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी। ऐसे करते हुए हमें बिल्कुल बराबर अपने नेफे को फोल्ड कर लेना है बेल्ट को। फ्रेंड्स, ये स्कर्ट बनकर बहुत ही ज़्यादा प्यारी लगती है और न्यू डिज़ाइन स्कर्ट है। आप एक बार इस शॉर्ट पैंट को अपनी बेबी के लिए ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी।
ऐसे करते हुए हम बेल्ट को फोल्ड कर लेते हैं और टू इंच का यहाँ से खोल देते हैं लास्टिक जाने के लिए। अब हमने ये सेवनटीन इंच की लास्टिक ली है। फ्रेंड्स, लास्टिक आप अपनी बेबी का मेजरमेंट लेकर उसके हिसाब से भी ले सकती हैं, क्योंकि बहुत सा बच्चा थोड़ा सा हेल्दी होता है और बहुत सा बच्चा मीडियम होता है। तो लास्टिक आप अपनी बेबी का मेजरमेंट लेकर उसके हिसाब से भी इसमें डाल सकती हैं। अब नेफे के अंदर को हम लास्टिक को पिरो देते हैं और दूसरी साइड को इसको निकाल लेते हैं। अब हम इसको खींचकर बराबर कर लेते हैं और एक दूसरे के ऊपर रखते हुए इस पर सिलाई लगा देते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पर हमें तीन से चार सिलाई लगानी चाहिए जिससे ये इलास्टिक अच्छी तरीके से पक्की हो जाए और नेफे के अंदर की साइड को जाकर खुले नहीं। अब हमें इसको खींचकर बराबर कर लेना है। फ्रेंड्स, यहाँ पर बीच में हमें इसके एक सिलाई ज़रूर लगानी है, क्योंकि ये सिलाई लगाने से आपकी बेल्ट कभी भी इलास्टिक मुड़ेगी नहीं अंदर जाकर। ये जो हमारा खुला हुआ हिस्सा है ये हमने बंद कर दिया है। अब हम इलास्टिक को ऐसे खींचते हैं और इसके ऊपर सिलाई लगा लेते हैं। ये इलास्टिक के हम बिल्कुल बीच में सिलाई लगा रहे हैं। इससे आपकी बेल्ट इस तरीके से कभी भी अंदर की साइड को फोल्ड नहीं होगी, बिल्कुल सेम ऐसी ही आपकी बेल्ट रहेगी। चारों तरफ हमें खींचते हुए इस पर सिलाई लगानी है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी सी ये हमारी शॉर्ट पैंट बनकर तैयार हो गई है। ये स्कर्ट का लुक भी देती है और शॉर्ट पैंट भी हो जाती है। ऊपर की साइड हमने इसमें इलास्टिक डाल दी है। फ्रेंड्स, हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए नए डिज़ाइन के साथ, तब तक के लिए।